हमारे आदरणीय नेता jitan ram manjhi जी हैं कि उनके समाज के लोग भी शराबबंदी उस समाज का कुछ है थोड़ा सा दिक्कत होती है, तो शराब से उनका लगाव बहुत पुराना रहा है उस समाज का। मतलब व्यक्ति जेलों के अंदर शराबबंदी के नाम पर बंद है और उनकी सज़ा भी पूरी हो गई, फिर भी जेलों के अंदर बंद है। इसलिए कहते हैं कि थोड़ा सा इसमें लचीलापन की ज़रूरत है। ये सब बातें दिल और नहीं दिल की बात कहाँ से आती है? जब सारे सात दल के मिल करके लोगों ने यह तय किया कि नहीं, हम लोग धर्मनिरपेक्ष और सामाजिक न्याय के लिए माननीय Nitish कुमार जी की सरकार को समर्थन करते हैं, भारतीय जनता पार्टी जो फिरका परस्त ताकते थे उसको अलग करने के लिए सब लोग तैयार हुए, तो इसमें डील की बात कहाँ आती है? सुधाकर जी से शोकॉज नोटिस दिया गया है, शोकॉज नोटिस का वो समय के अंदर जवाब देंगे। उस जवाब पर कि दल क्या करती है, दल का मामला है, दल के वरीय नेता जो हैं इस पर तय करेंगे। इसलिए Sudhakar ji as a legislature या एज ए विधायक अपनी बात रख रहे हैं, रखने का सबको आज़ादी है।
नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation, मैं आपके साथ अभिजीत सिंह। bihar के पूर्व मुख्यमंत्री jitan ram manjhi लगातार शराबबंदी पर सवाल उठाते आ रहे हैं और बीते दिन उन्होंने साफ तौर पर खुले मन से कहा है कि tejashwi yadav जी आप भी बात करिए, हम भी अंदर से बात करेंगे कि जिस तरह से शराबबंदी पर शिकंज कसा जा रहा है उसे ढीला किया जाए। इसे बात करने के लिए हमारे साथ हैं आरजेडी के एमएलसी रामबली सिंह चंद्रवंशी। वे भी लगातार शराबबंदी पर भी सवाल, अ, समीक्षा बैठक के मांग करते आए हैं, हम इनसे बात करेंगे। jitan ram manjhi जी कह रहे हैं कि tejashwi जी आप भी बात करिए, हम भी बात करते हैं, शराबबंदी के शिकंज को थोड़ा कम करें।
देखिए, माननीय jitan ram manjhi जी के बयान को आप लोग तोड़ मरोड़ के देख रहे हैं, टुकड़ों टुकड़ों में देख रहे हैं, इसलिए उनकी अभिव्यक्ति या उनका दर्द सामने नहीं आता है। मैं थोड़ा सा आपको पीछे ले चलूँ तो bihar के ही एक नेता थे जननायक कर्पूरी ठाकुर। जब गरीबों पर जुल्म होता था तो कभी-कभी उनके भी स्वर थोड़ा कड़े हो जाते थे और उस कड़े स्वर में कभी-कभी तो उन्होंने अपने को कहा था कि सारे लोगों को हम राइफल के लाइसेंस देंगे, सारे लोगों को, जितने गरीब लोग हैं, किसान लोग हैं, मजदूर लोग हैं। तो कहीं-कहीं उनके समाज में दर्द होता था वंचित अभिवंचित वर्ग में, तो कर्पूरी ठाकुर की भावनाएँ जो थी, जज्बा जो थी, बोलती थी। उसी तरह के हमारे आदरणीय नेता jitan ram manjhi जी हैं कि उनके समाज के लोग भी शराबबंदी उस समाज का कुछ है थोड़ा सा दिक्कत होती है, तो शराब से उनका लगाव बहुत पुराना रहा है उस समाज का, तो वह शराब समाज शराब बनाता है और शराब पीता है, तो उसके वजह से कुछ लोग अगर प्रताड़ित होते हैं प्रशासन के द्वारा तो कभी-कभी उनकी व्यक्त-, अभिव्यक्ति सामने आती है, लेकिन वह अभिव्यक्ति उनके सलाह के रूप में होती है, न कि bihar सरकार के किसी तरह की परेशानी खड़ा करते हैं। क्योंकि bihar सरकार की जो नीतियां बनी शराबबंदी की, उस नीतियां में आदरणीय jitan ram manjhi सहित जितने bihar के राजनीतिक दल हैं, सब लोगों ने उसमें अपनी भूमिका निभाई थी। तब जाकर के bihar में ये सिर्फ Nitish कुमार जी की और tejashwi जी की नहीं है, ये सारे दलों के नेताओं ने, अपोजिशन हो या पक्षधर के सत्ता पक्ष की पार्टियां हो, सब लोगों ने मिलकर के यह निर्णय किया था। तो अब सबकी जिम्मेदारी बनती है कि इसको आप लागू करें।
तो क्या कर लगता है, आप भी लगातार बात कर रहे थे कि समीक्षा करना चाहिए, जिस तरह से जीतन राम Manjhi कर रहे हैं कि आप भी बात करिए, Tejashwi जी हम भी बात करेंगे कि शराबबंदी में शिकंज कसना कम करिए या खोल देने के बाद, यानी कह रहे थे जीतन राम Manjhi, तो क्या कर, आपका क्या राय है, आरजेडी की क्या राय है?
देखिए, आरजेडी की राय मैंने आरजेडी के बड़े नेता बताएंगे, लेकिन मैं अपनी बात कर रहा हूं कि शराबबंदी आज छः साल लगभग होने जा रहे हैं, तो छः सालों में सरकार से समीक्षा, पहली पहलू, इसके दो पहलू हैं। एक पहलू तो ये है कि आप इसको लागू करने में अपनी ईमानदारी से आप भूमिका निभाइए, सारे दल के कार्यकर्ताओं को ये परम दायित्व है, पहली ड्यूटी है। दूसरा, अगर इसमें किसी तरह का लोचा है तो उसको आप सरकार से मांग कीजिए कि इस पर समीक्षा हो। ये भाजपा जो है वो खुल करके क्यों नहीं बात करती इस पर? अगर भाजपा ने ये रोल प्ले किया था कि शराबबंदी में मैं ही भागीदार हूँ, उसका श्रेय अगर ले रहा था तो इसका भी श्रेय लेना चाहिए कि मैं शराबबंदी के विरोध में हूँ, इसकी समीक्षा हो, इसको खुल के करे। सरकार से एक समक्ष अगर ये प्रस्ताव रखती है तो सरकार इस पर विचार करेगी।
लेकिन Manjhi जी एक बात और बोल रहे थे कि नींबू को जितना निचोड़िएगा तो खट्टापन नहीं कड़वाहट आएगा, तो यानी कि उनका कहना है कि शिकंज ज्यादा कसिएगा तो जहरीली शराब जैसे मिलेंगे, तो क्या करना चाहिए, क्या इसका मतलब है?
वो एक सलाह हुआ, Manjhi जी अनुभवी व्यक्ति हैं, तो उन्होंने कहा कि शराबबंदी जो है वह गरीबों के हित में हो, गरीबों के अहित न हो जाए, इसका ख्याल सरकार रखे। इसलिए कि कहीं कहीं उनको उदाहरण मिलता है, देखते हैं को हम लोग को भी मिलता है कि जेलों के अंदर जो बंद है गरीब गुरबे के लोग हैं, तो उनको कठिनाई हो रही है, उनके परिवार को परवरिश चलाने वाला व्यक्ति जेलों के अंदर शराबबंदी के नाम पर बंद है और उनकी सज़ा भी पूरी हो गई, फिर भी जेलों के अंदर बंद है। इसलिए कहते हैं कि थोड़ा सा इसमें लचीलापन की ज़रूरत है, थोड़ा सा उनके स्थितियों को समझने की ज़रूरत है, समझ करके उनको थोड़ा सा रिलीफ देने की आवश्यकता है।
रामबली जी एक बात सवाल है कि क्या mahagathbandhan में सब कुछ ठीक है? क्योंकि उपेंद्र कुशवाहा पूछ रहे हैं कि डील क्या हुआ थी, आप पूछ रहे हैं कि mahagathbandhan में डील क्या क्या हुआ था, तो आप डील के बारे में जानते हैं mahagathbandhan में क्या डील हुआ?
आप देखिए, कुछ नेता सवाल उठा रहे हैं mahagathbandhan पर, तो mahagathbandhan में वैसी कोई प्रॉब्लम नहीं है, mahagathbandhan की सरकार चल रही है और सरकार के कोई व्यक्ति विशेष के लोग अगर दल के अंदर बोल रहे हैं तो वो दल का दायित्व है कि उस व्यक्ति विशेष से किस तरह से अपने को निपटता है। लेकिन दल के मुखिया अगर कोई बात बोलते, इस बात को रखते, तब फिर आप गठबंधन की समस्या कहते। इसलिए गठबंधन की कोई समस्या नहीं है, सरकार पर कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं है, सरकार बहुत है आराम से, बहुत स्मूथली चल रही है, इसलिए व्यक्ति विशेष की समस्या हो सकती है।
तो क्या ऐसा कुछ डील हुआ है? क्योंकि बीजेपी लगातार कह रही है कि अगर राजद के सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव आते हैं तो मुख्यमंत्री अपना पद छोड़ के Tejashwi yadav को मुख्यमंत्री बनाएंगे, तो क्या ऐसा कुछ डील हुआ था महागठबंधन बनने से?
देखिए, ये सब बातें दिल और नहीं दिल की बात कहाँ से आती है? जब सारे सात दल के मिलकर के लोगों ने यह तय किया कि नहीं, हम लोग धर्मनिरपेक्ष और सामाजिक न्याय के लिए माननीय Nitish कुमार जी की सरकार को समर्थन करते हैं, भारतीय जनता पार्टी जो फिरका परस्त ताकते थे उसको अलग करने के लिए सब लोग तैयार हुए, तो इसमें डील की बात कहाँ आती है? डील की बात तो तब होती जब कोई समान विचारधारा के लोग नहीं होते। तो यहाँ विचारधारा समान थी तो फिर डील की बात कहीं से बेकार की बात है।
Sudhakar Singh लगातार मुख्यमंत्री पर बयानबाजी कर रहे थे और कल एक उन्होंने बयान दिया है कि अगर Sudhakar Singh, अगर मुख्यमंत्री जी किसान के लिए काम करेंगे तो हम उनको इतना मिठास देंगे कि चीनी भी कम पड़ जाएगा। तो क्या Sudhakar Singh डर गए हैं कि, कि मुख्यमंत्री पर इस तरह से बयान दे रहे हैं?
अब सुधाकर जी से शोकॉज नोटिस दिया गया है, शोकॉज नोटिस का वो समय के अंदर जवाब देंगे। उस जवाब पर कि दल क्या करती है, दल का मामला है, दल के वरीय नेता जो है इस पर तय करेंगे। इसलिए Sudhakar ji as a legislature या एज ए विधायक अपनी बात रख रहे हैं, रखने का सबको आज़ादी है।
ले, लेकिन वो जिस तरह से आवाज रख रहे थे, लेकिन अब वो मीठापन बोलने लगे मुख्यमंत्री के प्रति, तो क्या लगता है डर गए आरजेडी से? क्या वो आरजेडी का नोटिस के बाद?
डरने की बात नहीं, समझने की बात कह सकते हैं आप। डरने की बात तो नकारात्मक बात हुई, सकारात्मक बात हुई कि अगर सुधाकर जी देर सवेर अगर बात को समझ रहे हैं कि नहीं bihar सही दिशा में आगे बढ़ रही है, ये अच्छी बात है।
नहीं, वो कह रहे थे कि नहीं bihar किसानों के लिए कुछ नहीं काम कर रहे हैं मुख्यमंत्री, इसलिए हम अपना आवाज बुलंद कर रहे हैं कि किसानों के हक में मिले किसान को।
तो नहीं तो सुधाकर जी कह रहे हैं कि नहीं किसानों के हक में काम कर रहे हैं, तो कि माननीय मुख्यमंत्री जी से मिलकर के, माननीय उप मुख्यमंत्री जी से मिलकर के किसानों के फायदे के लिए जो उनका सुझाव है उसको देना चाहिए।
चलिए, ये थे हमारे साथ आरजेडी के एमएलसी रामबली चंद्रवंशी। इन्होंने तमाम सवालों के जवाब, जवाब दिया। इस तमाम खबरों को बने रहे News4Nation के साथ। नमस्कार।